रहमान रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में आप नाजरीन को दिखाया जा रहा है कि राया की फ़सल में रेतले या दरमियाने रकबे में खाद का पानी लगाने के बाद छटा करने का क्या फ़ायदा नज़र आया है और पानी लगाने से पहले जब खाद छटा की गई है तो क्या फ़र्क नज़र आया है। जैसे कि इस प्लाट में, इस खेत में ऐसे ही किया गया है कि नाइट्रोजनी खाद का पानी लगाने के बाद छट्टा किया गया है, रेतला रकबा है और आप पौधों का झाड़ देखें, आप फसल की ग्रोथ देखें, बढ़ोतरी देखें कि बिल्कुल ठीक जा रही है। लेकिन ये वो एक ऐसा प्लाट है जिसमें नाइट्रोजनी खादों का इस्तेमाल पानी लगाने से पहले किया गया है। तो जैसे कि पानी लगाने से पहले जब नाइट्रोजनी खादों का इस्तेमाल रेतले या दरमियाने रकबों में किया जाता है तो खाद पानी के साथ ही परकुलेट कर जाती है, ज़मीन की तहों से नीचे नीचे चली जाती है। तो आप ये थोड़ा सा फ़र्क देखें, ये फ़र्क आप नाजरीन को नज़र आ रहा होगा कि जो मेरे बाएं तरफ प्लाट है इसमें पौधे झाड़ बना रहे हैं, जबकि जो ये वाला प्लाट है इसमें पौधे तीला रह गए हैं, फसल तीली मार गई है, ये देखें। तो ये वो चीज़ है जिसका आप नाजरीन को फ़ायदा उठाना चाहिए। और तहकीक के मुताबिक जैसे गंदम गंदम की फ़सल में भी खादों का इस्तेमाल वत्तर हालत में किया जाए, रेतले रकबों में छः से आठ घंटे बाद और अच्छे रकबों में दूसरे दिन वत्तर हालत में किया जाए। तो ये आप देखें, ये वो प्लाट है जहाँ पे पानी लगाने के बाद खाद का इस्तेमाल हुआ है, राई का प्लाट है, और ये वो प्लाट है जहाँ पानी लगाने से पहले इस्तेमाल हुआ है। तो इधर फसल कमज़ोर है। तो ख़ुलासा ये है कि जब भी खादों का इस्तेमाल किया जाए, नाइट्रोजनी खादों का इस्तेमाल किया जाए तो पानी लगाने के बाद किया जाए, ठीक है, ताकि खाद का भरपूर फ़ायदा फसल को मिल सके और फसल इस प्लाट की तरह भरपूर झाड़ बना सके। तो बहुत शुक्रिया।